का अग हलोव फ्रेंट्स आज जो हम टॉपिक डिसकस करने वाले हैं यह है सिगारबट अप्रोच सिगारबट अप्रोच जो है यह Stock Market Investment में एक टेकनिक है सिगारबट अप्रोच सो सिगारबट अप्रोच में क्या होता है की जो जो company का जो valuation होता है, ये quantitative analysis के basis में होता है, इसका मतलब कि आप company का जो financial statement है, जैसे कि balance sheet, profitable loss account statement, cash flow statement, ये financial statement के basis में आप company को value कर रहे हैं, और आप जो है company purchase कर रहे हैं, जो सबसे कम price में available है, जैसे कि अगर company का valuation 100 रुपया है, जो company 50 रुपय में ये 20 रुपय में 30 रुपय में जो available होगा, उसको बोलते cigar butt approach, कि मतलब company का price जो है, बहुत सस्ते price में available है ये company, उसको बोलते cigar butt approach, so cigar butt approach में disadvantage ये है कि यहां पे आप focus जो है qualitative aspect में नहीं करते कि company, जैसे कि ये company long run में कितना पैसा कमाएगा, उस चीज में आप ध्यान ने देते हो, आप current valuation करते हो, और current valuation के against में ये company कितना कम price में या कितने सस्ते में available है, उसमें दियान देते हैं, कि अगर company का valuation अगर 100 रुपय है, अगर company 20 रुपय में या 30 रुपय में भिक रहा है, तो उसको बोलते cigar butt approach, कि आप कम पैसे में कम price देके आप वो shares खरीद रहे हो, okay friends, thanks.